नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सोनू और आप देख रहे हैं हमारा Hindi YouTube channel Heetson Health। तो आज का हमारा जो वीडियो है इसमें हम जानेंगे कि किस फल के अंदर कितना Protein होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना ज़्यादा समय लिए। फलों की लिस्ट में सबसे पहले नंबर पर हमने रखा है अमरूद को, क्योंकि अमरूद के अंदर सबसे ज़्यादा Protein पाया जाता है। एक कप अमरूद यानी कि लगभग एक सौ पैंसठ ग्राम, एक कप के अंदर एक सौ पैंसठ ग्राम जो है अमरूद आ जाता है, ठीक है। तो एक कप अमरूद के अंदर जो है चार दशमलव दो ग्राम Protein होता है, यानी कि लगभग जो एक अमरूद होता है जो सौ ग्राम के आसपास होता है उससे आपको दो ग्राम Protein मिल जाएगा। नेक्स्ट है एवोकाडो। एवोकाडो जो फ्रूट है इसमें भी आपको एक कप एवोकाडो जो फल होता है उसमें आपको तीन ग्राम जो है Protein प्राप्त होता है। नेक्स्ट जो फ्रूट है वो है कटहल, जिसे हम जैक फ्रूट बोलते हैं इंग्लिश में। इसमें भी आपको एक कप जैक फ्रूट के अंदर लगभग दो दशमलव आठ ग्राम Protein प्राप्त होता है। नेक्स्ट है कीवी। कीवी आपको मार्केट में काफ़ी बार देखने को मिलेगी और ये काफ़ी महंगी भी होती है। कीवी के अंदर भी आपको एक कप जो कीवी होती है जिसका वजन लगभग एक सौ पैंसठ ग्राम होता है उसमें आपको दो ग्राम जो है Protein मिलेगा, यानी कि जो एक कीवी होती है जो लगभग सौ ग्राम की होती है उसमें आपको एक ग्राम Protein प्राप्त होगा। नेक्स्ट हमारा जो फ्रूट है वो है संतरा। संतरा जो लगभग एक जो संतरा होता है वो सौ ग्राम के आसपास होता है, क्योंकि एक किलो में दस संतरे आराम से आ जाते हैं। तो एक जो संतरा होता है जिसका वजन लगभग सौ ग्राम है उसमें आपको जीरो दशमलव नौ ग्राम Protein प्राप्त होगा, लेकिन इसमें आपको विटामिन सी काफ़ी ज़्यादा मात्रा में मिल जाएगा। अगला जो फल है वो है सेब। एक सेब जो होता है वो लगभग दो सौ ग्राम के आसपास होता है, क्योंकि एक किलो जो सेब होते हैं उसके अंदर लगभग पाँच सेब ही आपको मिलते हैं। तो अगर आप एक पूरा सेब खाते हो तो उसके अंदर आपको एक ग्राम Protein मिलता है, क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है कि सौ ग्राम सेब के अंदर आपको जीरो दशमलव पाँच ग्राम Protein मिलेगा और सेब जो होता है वो काफ़ी बड़ा होता है, तो लगभग वो दो सौ ग्राम के आसपास होता है। अगला जो फ्रूट है वो है केला। मार्केट में आराम से आपको मिल जाता है। तो लगभग जो एक केला होता है जो लगभग सौ ग्राम का होता है उसमें आपको एक दशमलव पाँच ग्राम Protein मिलता है, यानी कि अगर आप छोटा से छोटा केला भी खाते हो तो उसमें भी आपको एक ग्राम Protein मिल जाएगा। अगला जो फल है वो है अंगूर। अंगूर भी क्या होते हैं, इसमें भी आपको सौ ग्राम अंगूर के अंदर जीरो दशमलव छः ग्राम Protein मिलता है। नेक्स्ट हमारा जो फ्रूट है वो है लेमन, यानी कि नींबू। नींबू के अंदर भी आपको सौ ग्राम नींबू के अंदर लगभग एक दशमलव एक ग्राम Protein प्राप्त होता है, लेकिन आपको इसमें विटामिन सी काफ़ी ज़्यादा मात्रा में प्राप्त होगा। इसमें आपको संतरे से भी ज़्यादा विटामिन सी मिलता है, क्योंकि जितने भी खट्टे फल होते हैं उनसे आपको विटामिन सी मिलता है। नेक्स्ट हमारा जो फल है वो है लीची। लीची में आपको सौ ग्राम लीची के अंदर लगभग जीरो दशमलव आठ ग्राम Protein मिलता है। नेक्स्ट जो फल है वो है आम। सौ ग्राम आम के अंदर आपको लगभग जीरो दशमलव आठ ग्राम Protein प्राप्त होता है और आम हमारे देश का यानी कि भारत का राष्ट्रीय फल भी है। अगला जो फल है वो है अनाशपाती। इसमें आपको सौ ग्राम अनाशपाती खाने पर जीरो दशमलव चार ग्राम Protein प्राप्त होता है। अगला फल है अनानास। अनानास जो होता है उसकी अगर आप सौ ग्राम मात्रा खाते हैं तो उसमें आपको जीरो दशमलव पाँच ग्राम Protein प्राप्त होता है। अगला जो फल है वो है स्ट्रॉबेरी। स्ट्रॉबेरी अगर आप एक सौ ग्राम यानी कि लगभग एक कप स्ट्रॉबेरी अगर आप खा लेते हो तो उसमें आपको एक दशमलव जीरो तीन ग्राम Protein प्राप्त होता है। हमारा अगला फल है खरबूजा। अगर आप एक सौ पैंसठ ग्राम खरबूजा खाते हो यानी कि लगभग एक कप खरबूजा आप खाते हो तो उसमें आपको एक दशमलव तीन चार ग्राम Protein प्राप्त होता है। हमारा अगला फल है आड़ू, जिसे इंग्लिश में पीच बोलते हैं। अगर आप एक कप आड़ू खाते हो जिसका भार लगभग एक सौ पैंसठ ग्राम है तो इससे आपको एक दशमलव चार ग्राम Protein प्राप्त होता है। हमारे फल कंप्लीट हो चुके हैं, तो अब यहाँ पर कुछ और चीज़ें हैं जिनके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। तो अंडा जो होता है, लगभग जो एक अंडा होता है, छोटा से छोटा अंडा, उसका भार पचास ग्राम होता है। तो छोटा से छोटा जो अंडा होता है जिसका भार लगभग पचास ग्राम है, उसमें आपको छः ग्राम Protein प्राप्त होता है। ठीक है, और ये छः ग्राम Protein जो है दो पार्ट से मिलकर बनता है। पहला, जो अंडे का सफ़ेद भाग होता है जो कि बाहर की तरफ होता है, उबालने पर आपको अलग-अलग दिखाई देता है, उसमें आपको चार ग्राम Protein मिलता है, लेकिन उसमें फैट की मात्रा ज़ीरो प्रतिशत रहती है। लेकिन जो इसका बीच वाला भाग हो, जो कि पीला भाग होता है जिसे हम योक कहते हैं, उसमें आपको दो ग्राम Protein मिलता है। इसके अलावा उसके अंदर एक दशमलव पाँच या एक दशमलव दो ग्राम फैट भी होता है। तो अंडा जो है, अगर आप बॉडी बिल्डिंग कर रहे हैं, मसल बनाने की सोच रहे हैं, तो अंडे का जो सफ़ेद भाग होता है वो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। लेकिन अगर आप साथ में उसका जो पीला भाग है वो भी खाते हैं तो उसमें भी आपको काफ़ी मात्रा में विटामिन डी, विटामिन ए और काफ़ी सारे मिनरल्स भी प्राप्त होंगे। तो अगर आप इसको वोल खाते हो, कंप्लीट अंडा आप खाते हो, तो वो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिट रहेगा। नेक्स्ट जो हमारा फल है वो है टमाटर। टमाटर जो है फलों में नहीं बल्कि सब्जियों में आता है। और एक कप टमाटर के अंदर यानी कि लगभग एक सौ पैंसठ ग्राम अगर आप टमाटर खाते हो तो उसमें आपको एक दशमलव पाँच आठ ग्राम Protein प्राप्त होता है। अगली जो चीज़ है हमारे पास खाने की वो है कुकड़ी, जिसे हम छल्ली भी बोलते हैं और इंग्लिश में इसको कॉर्न बोलते हैं। आपने सुना होगा टीवी में ऐड आती है कॉर्न फ्लेक्स, जो कि बच्चे सुबह सुबह खाते हैं। तो वो जो कॉर्न के जो फ्लेक्स होते हैं, कॉर्न के जो टुकड़े होते हैं जो दूध में डाल करके खाते हैं, असल में वो इस कुकड़ी से ही बने होते हैं। इसी के दानों को पीस करके उस आटे से जो वो बनाए जाते हैं कॉर्न फ्लेक्स। तो अगर आप एक कप, ठीक है, एक कप इसके दाने खाते हो यानी कि एक कुकड़ी आप खाते हो, तो उससे आपको लगभग पंद्रह दशमलव छः ग्राम Protein प्राप्त होता है। नेक्स्ट जो हमारे पास खाने की वस्तु है वो है आलू। आलू जो होता है उसकी अगर आप सौ ग्राम मात्रा खाते हो, अगर आप किसी आलू को उबाल कर खाते हो अंडे की तरह, तो अगर आप सौ ग्राम आलू खाते हो तो उससे आपको दो ग्राम Protein प्राप्त होता है। तो ये हो गया हमारा आज का वीडियो कंप्लीट। सो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। अगर आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हो। तो मिलते हैं हमारी अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।